Good morning friends, welcome to shorthand helpline. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अस्सी शब्द प्रति मिनट और सौ शब्द प्रति मिनट के Dictation. अस्सी शब्द प्रति मिनट Dictation स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। कृषि सुधार की दिशा में महत्वपूर्ण माने जा रहे विधेयकों के राज्यसभा से भी पारित होने का मतलब है कि कुछ विपक्षी दल अकारण यह शोर मचा रहे थे कि संपूर्ण विपक्ष उनके खिलाफ है। यह अच्छा नहीं हुआ कि पर्याप्त संख्या बल जुटाने में असमर्थ रहे विपक्षी दलों ने इन विधेयकों को पारित होने से रोकने के लिए छीना झपटी का भी सहारा लिया। तृणमूल कांग्रेस के एक सांसद राज्यसभा के उपसभापति से जिस तरह हाथापाई सी करते देखे गए, उसे बाहुबल के प्रदर्शन के अलावा और कुछ नहीं कहा जा सकता। इससे बड़ी विडंबना और कोई नहीं कि संसद के उच्च सदन में संख्या बल का मुकाबला बाहुबल से करने की कोशिश की जाए। कृषि सुधार संबंधी विधेयकों के पारित होने के बाद कांग्रेस और कुछ अन्य विपक्षी दल यह माहौल बनाकर आम लोगों और खासकर किसानों को गुमराह ही कर रहे हैं कि सरकार ने ध्वनि मत से विधेयकों को पारित कराकर सही नहीं किया। पैरा। यदि उन्हें ध्वनि मत की व्यवस्था स्वीकार्य नहीं थी तो फिर उन्होंने मत विभाजन की मांग क्यों नहीं की? हैरानी नहीं कि संख्या बल की कमजोरी उजागर होने से बचने के लिए ही यह मांग करने से बचा गया हो। जो भी हो, किसानों को ऐसे दलों के बहकावे में आने से बचना होगा जो कल तक वह सब कुछ करने की ज़रूरत जता रहे थे जिसे कृषि उपज व्यापार एवं वाणिज्य संवर्धन एवं सरलीकरण तथा कृषक सशक्तिकरण एवं संरक्षण कीमत आश्वासन और कृषि सेवा पर करार विधेयक के जरिए किया गया है। कांग्रेस ने तो इस तरह की बातें अपने घोषणा पत्र में भी दर्ज की थीं। पैरा। यह देखना दयनीय है कि कांग्रेस संकीर्ण राजनीतिक स्वार्थों की पूर्ति के लिए किसानों को सड़कों पर उतार रही है और वह भी तब जब यह माना जा रहा है कि जैसे उन्नीस सौ इक्यानवे में उद्योग व्यापार जगत को बंधनों से मुक्त किया गया था, उसी तरह कृषि सुधारों के माध्यम से खेती को अप्रासंगिक कानूनों की जकड़न से बाहर निकाला गया है। अच्छा हो कि किसान सड़कों पर उतरने से पहले यह देखें परखें कि नई व्यवस्था से उन्हें नुकसान होने की जो बातें की जा रही हैं उनमें कितनी सच्चाई है। उन्हें यह भी समझना होगा कि न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी की व्यवस्था खत्म होने की बातें कोरी अफवाह के अलावा और कुछ नहीं। पैरा। उन्हें इससे भी अवगत होना चाहिए कि कृषि उपज बेचने की पुरानी व्यवस्था को खत्म नहीं किया जा रहा, बल्कि उसके समानांतर एक नई व्यवस्था बनाई जा रही है। अब उनके पास अपनी उपज बेचने के दो विकल्प होंगे। पहले विकल्पहीनता की स्थिति थी और इसी कारण उन्हें अपनी उपज का सही मूल्य नहीं मिलता था। अस्सी शब्द प्रति मिनट Dictation समाप्त हुआ। अब बारी है सौ शब्द प्रति मिनट के Dictation की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सौ शब्द प्रति मिनट के Dictation. स्टार्ट होगा फोर सेकेंड बाद।
स्टार्ट। कृषि सुधार की दिशा में महत्वपूर्ण माने जा रहे विधेयकों के राज्यसभा से भी पारित होने का मतलब है कि कुछ विपक्षी दल अकारण यह शोर मचा रहे थे कि संपूर्ण विपक्ष उनके खिलाफ है। यह अच्छा नहीं हुआ कि पर्याप्त संख्या बल जुटाने में असमर्थ रहे विपक्षी दलों ने इन विधेयकों को पारित होने से रोकने के लिए छीना झपटी का भी सहारा लिया। तृणमूल कांग्रेस के एक सांसद राज्यसभा के उपसभापति से जिस तरह हाथापाई सी करते देखे गए, उसे बाहुबल के प्रदर्शन के अलावा और कुछ नहीं कहा जा सकता। इससे बड़ी विडंबना और कोई नहीं कि संसद के उच्च सदन में संख्या बल का मुकाबला बाहुबल से करने की कोशिश की जाए। कृषि सुधार संबंधी विधेयकों के पारित होने के बाद कांग्रेस और कुछ अन्य विपक्षी दल यह माहौल बनाकर आम लोगों और खासकर किसानों को गुमराह ही कर रहे हैं कि सरकार ने ध्वनिमत से विधेयकों को पारित कराकर सही नहीं किया। यदि उन्हें ध्वनि मत की व्यवस्था स्वीकार्य नहीं थी तो फिर उन्होंने मत विभाजन की मांग क्यों नहीं की? हैरानी नहीं कि संख्या बल की कमजोरी उजागर होने से बचने के लिए ही यह मांग करने से बचा गया हो। जो भी हो, किसानों को ऐसे दलों के बहकावे में आने से बचना होगा जो कल तक वह सब कुछ करने की जरूरत जता रहे थे जिसे कृषि उपज व्यापार एवं वाणिज्य संवर्धन एवं सरलीकरण तथा कृषक सशक्तिकरण एवं संरक्षण कीमत आश्वासन और कृषि सेवा पर करार विधेयक के जरिए किया गया है। कांग्रेस ने तो इस तरह की बातें अपने घोषणा पत्र में भी दर्ज की थीं। यह देखना दयनीय है कि कांग्रेस संकीर्ण राजनीतिक स्वार्थों की पूर्ति के लिए किसानों को सड़कों पर उतार रही है और वह भी तब जब यह माना जा रहा है कि जैसे उन्नीस में उद्योग व्यापार जगत को बंधनों से मुक्त किया गया था, उसी तरह कृषि सुधारों के माध्यम से खेती को अप्रासंगिक कानूनों की जकड़न से बाहर निकाला गया है। अच्छा हो कि किसान सड़कों पर उतरने से पहले यह देखे परखे कि नई व्यवस्था से उन्हें नुकसान होने की जो बातें की जा रही हैं उनमें कितनी सच्चाई है। उन्हें यह भी समझना होगा कि न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी की व्यवस्था खत्म होने की बातें कोरी अफवाह के अलावा और कुछ नहीं। उन्हें इससे भी अवगत होना चाहिए कि कृषि उपज बेचने की पुरानी व्यवस्था को खत्म नहीं किया जा रहा, बल्कि उसके समानांतर एक नई व्यवस्था बनाई जा रही है। अब उनके पास अपनी उपज बेचने के दो विकल्प होंगे। पहले विकल्पहीनता की स्थिति थी और इसी कारण उन्हें अपनी उपज का सही मूल्य नहीं मिलता था।
Dictation समाप्त हुआ। ऐसे ही प्रतिदिन आपको Dictation मिलता रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर outlines और pdf आपको चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। ग्रुप ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ पे लिंक दी गई है, वहाँ पे लिंक क्लिक करके आप ज्वाइन हो सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हैं Good_Morning_Stenography, Steno Helpline, shorthand helpline, कुछ भी आप सर्च करेंगे तो हमारे चैनल आएगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।